नमस्कार दोस्तों, मैं इस्माइल अंसारी और आप देख रहे हैं हमारा UP live 100 news. UP live 100 news में आप सभी दोस्तों का स्वागत है। देश भर के हर छोटी बड़ी खबरों के साथ बने रहिए सिर्फ UP live 100 news. चलिए बढ़ते हैं खबरों की तरफ।
रोड नहीं होने से ग्रामीण परेशान। बांदा सरकार हर गांव में रोड और बिजली होने का दावा कर रही है, लेकिन जनपद के पचोखर गांव में आज भी रोड नहीं है। लोग घुटने से भरे पानी और कीचड़ से निकलने के लिए मजबूर हैं। शासन से लेकर ग्राम प्रधान तक कह चुके, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई है। गांव वालों का कहना है कि रोड नहीं होने के से हम लोग को बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है। हमारे बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। बारिश के मौसम में हम लोग अपने घर के सामान खरीदने से किसी कस्बे और शहर नहीं जा पाते। गांव के मुख्य मूक दर्शक बने हुए हैं। समझ में नहीं आता है कि हम अपनी बात किससे कहें। हम सरकार से अपील करते हैं कि हमारी समस्या का समाधान रखते हुए गांव के सड़क बनवाएं जाए, जिससे हमारे बच्चे भी स्कूल जा सके। कीचड़ की वजह से गांव के किसान भी परेशान रहते हैं। खेत में जाने के लिए परेशानी का सामना करना पड़ता है। महिलाएं कई बार कीचड़ में फिसल कर गिर चुकी हैं। अगर हमारी समस्या का निदान नहीं हुआ तो हम लोग सड़क पर उतरकर आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे। अनुराग तिवारी की रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
सैला।
कौन सा गांव है सलाब?
पचोखर।
पचोखर। रास्ते को लेकर क्या समस्या है आप?
निकलने में रास्ता नहीं है,
कहाँ से कहाँ तक के लिए?
पूरी खराब ही।
तो क्या आपने प्रधान को बताया है?
बताया है लेकिन प्रधान नहीं सुन रहे हैं,
क्या कह रहे हैं?
कहीं हम नहीं बनवा पाएंगे।
और आपने अधिकारियों को जानकारी दी है?
जी।
तो अधिकारी क्या कह रहे हैं?
कोई अधिकारी नहीं बनवा रहे हैं।
क्या नाम है आपका?
राम मोहन त्रिपाठी।
क्या समस्या है?
यहाँ सर जो है रास्ते की बहुत बड़ी समस्या है ना, यहाँ जो है पैदल जा पाते हैं और यहाँ से जो है पानी घुटनों से भरा हुआ है और बहुत बड़ी दिक्कत है।
तो क्या आपने शिकायत किया है इसकी कहीं?
शिकायत किया जो है, शिकायत की एप्लीकेशन भी रखे हैं, प्रधान से भी कई बार कहा है, नाप करवाया है, प्रधान कह रहा था मैं करूँगा करूँगा, कुछ नहीं कर रहा है जो है।
कौन सा गांव है आपका?
पचोखर,
किस ब्लॉक में आता है?
ब्लॉक मऊहा।
ताजा तरीन खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए, साथ में बेल आइकन जरूर दबाइए।